नमस्ते फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे चैनल IQ Cracker में। इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कोगुलेशन के बारे में, तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों कोगुलेशन में बेसिकली होता क्या है, हम लोग पानी के अंदर कुछ केमिकल कोगुलेंट्स को डालते हैं, जैसे कि फेरिक क्लोराइड हो गया। तो जैसे ही हम लोग पानी में इन केमिकल्स को डालते हैं तो क्या होता है, हमारे जो छोटे-छोटे सस्पेंडेड पार्टिकल्स हैं ना पानी में, जिसको ग्रेविटी नीचे सेटल डाउन नहीं कर पा रही है, वो छोटे-छोटे सस्पेंडेड पार्टिकल्स आपस में जुड़ करके एक बड़ा सस्पेंडेड पार्टिकल फॉर्म करते हैं। और वो जैसे ही बड़ा हो जाता है, ग्रेविटी भैया अपना जादू दिखा देते हैं और उस पार्टिकल को नीचे सेटल डाउन कर देते हैं। तो हमारा जो है वहाँ पर सेडिमेंटेशन परफॉर्म हो जाता है और हमारा पानी जो है वो साफ़ सुथरा दिखने लगता है। तो यही होता है दोस्तों हमारा कोगुलेशन। अब तो चलिए दोस्तों, अब हम लोग थोड़ा डिटेल में जानते हैं कि कोगुलेशन आखिर वर्क कैसे करता है। अब दोस्तों जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स हमारे पानी में मौजूद होते हैं वो जनरली टू टाइप्स के होते हैं। पहला होता है ऑर्गेनिक पार्टिकल्स एंड दूसरा होता है इनऑर्गेनिक पार्टिकल्स। ऑर्गेनिक पार्टिकल्स में दोस्तों फॉर एग्जांपल बैक्टीरिया आ जाता है और इनऑर्गेनिक पार्टिकल्स में हमारा क्ले आ जाता है, सिल्ट आ जाता है। अब दोस्तों ये पार्टिकल्स काफ़ी ज़्यादा छोटे होते हैं, काफ़ी ज़्यादा हल्के होते हैं, जिनकी वजह से ये प्लेन सेडिमेंटेशन से रिमूव नहीं होते और इन पार्टिकल्स को दोस्तों हम लोग कोलॉइड्स बोलते हैं। अब दोस्तों जितने भी कोलॉइड्स होते हैं, मोस्ट ऑफ कोलॉइड्स के अंदर जो है नेगेटिवली चार्ज्ड आयंस मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से दोस्तों ये पानी के अंदर मौजूद पॉजिटिवली चार्ज्ड आयंस को अपनी तरफ अट्रैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से एक फर्स्ट लेयर फॉर्म होता है। यहाँ पर बिल्कुल वैसा ही लॉजिक यूज़ होता है जो कि मैग्नेट्स में होता है। लाइक पोल एक दूसरे को रिपेल करते हैं और अनलाइक पोल्स जो है एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। ओवर टाइम दोस्तों हमारे जो कोलॉइड्स होते हैं एक और डिफ्यूज्ड लेयर फॉर्म करते हैं जो कि पॉजिटिवली एंड नेगेटिवली आयंस के कॉम्बिनेशन से बनता है, जिसे हम लोग डबल लेयर कहते हैं। अब दोस्तों इस डबल लेयर के फॉर्म होने की वजह से जो रिस्पॉन्सिव फोर्स आता है वो दो कोलॉइड्स को एक दूसरे से जुड़ने से रोकता है। इसलिए दोस्तों ये सभी जो कोलॉइड्स होते हैं ये ऑलवेज पानी में फ्लोट करते रहते हैं। तो इसलिए दोस्तों इनको सेटल डाउन करने के लिए हम लोग इसमें कोगुलेंट्स ऐड करते हैं। फॉर एग्जांपल हमारा फेरिक क्लोराइड हो गया। अब दोस्तों जैसे ही फेरिक क्लोराइड को वाटर में ऐड करके मिक्स किया जाता है, हमारे वाटर के अंदर काफ़ी सारे आयंस फॉर्म होने लगते हैं और इन आयंस के फॉर्म होने की वजह से जो हमारा रिस्पॉन्सिव फोर्स था दोस्तों इन पार्टिकल्स के बीच, वो रिस्पॉन्सिव फोर्स खत्म हो जाता है और ये जो पार्टिकल्स है ये सभी आपस में जुड़ करके एक बड़ा पार्टिकल फॉर्म करते हैं, जिसे हम लोग फ्लॉक पार्टिकल बोलते हैं, जो कि बड़ा होने की वजह से ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में आकर के नीचे सेटल डाउन हो जाता है। तो दोस्तों यही था हमारा कोगुलेशन का मेन फंडा, बोले तो प्रिंसिपल। I hope आपको कोगुलेशन जो है अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों आप जान लेते हैं कि कौन-कौन से कोगुलेंट्स जो है कोगुलेशन प्रोसेस में यूज़ में लाए जाते हैं। तो दोस्तों कोगुलेंट्स जो होते हैं वो मेनली टू टाइप्स के होते हैं।
पहला होता है केमिकल कॉगुलेंट्स एंड दूसरा होता है फेरिक कॉगुलेंट्स। अब दोस्तों जितने भी केमिकल कॉगुलेंट्स होते हैं वो मेनली एल्यूमिनियम के सॉल्ट्स होते हैं। फॉर एग्जांपल एलम हो गया, फिल्टर एलम हो गया, फिर सोडियम एल्यूमिनेट हो गया, ये सभी जो है एल्यूमिनियम के सॉल्ट्स है। अब दोस्तों जो हमारा फेरिक कॉगुलेंट है ना, फेरिक का मतलब होता है आयरन। यहाँ पर हमारे जो सॉल्ट्स है वो आयरन के बने हुए हैं। आयरन से बने हुए मतलब आयरन के कंपाउंड्स है ये। फॉर एग्जांपल फेरिक सल्फेट हो गया, फेरिक क्लोराइड वगैरह हो गया। तो ये सभी जो आयरन सॉल्ट्स हैं इनको एज अ कॉगुलेंट्स यूज़ में लाया जाता है। अब चलिए हम लोग कॉगुलेशन के प्रोसेस को थोड़ा सा देख लेते हैं। तो दोस्तों अब हमें कैसे पता चलेगा कि कॉगुलेशन में आखिर कितना कॉगुलेंट जो है ऐड करना है। आखिर ये है तो केमिकल, इसको हम लोग ज़्यादा भी नहीं डाल सकते, कम भी नहीं डाल सकते। तो हम लोग कैसे पता करें कि आखिर हमारा पानी में कितना कॉगुलेंट ऐड करना है?
तो इसको पता करने के लिए हम लोग बेसिकली एक छोटा सा टेस्ट परफॉर्म करते हैं जिसका नाम है जार टेस्ट। ओके,
तो जार टेस्ट आखिर होता क्या है? तो दोस्तों जब भी कभी हम लोग Water Treatment Plants में coagulation को परफॉर्म करते हैं तो हमें पानी में कॉगुलेंट्स ऐड करना पड़ता है। और जैसा कि हम लोग जानते हैं दोस्तों, जो कॉगुलेंट्स होते हैं ये एक तरह के केमिकल सब्सटेंस होते हैं, तो इनको हम लोग ज़्यादा भी नहीं डाल सकते और कम भी नहीं डाल सकते। तो इसीलिए दोस्तों कॉगुलेंट्स को वाटर में प्रॉपर क्वांटिटी में डालने के लिए हमें एक टेस्ट परफॉर्म करना पड़ता है जिसका नाम है हमारा जार टेस्ट। अब ये कैसे परफॉर्म किया जाता है चलिए देखते हैं। अब दोस्तों चलिए हम लोग देख लेते हैं कि जब भी कभी हम लोग गंदे पानी में कॉगुलेंट्स को डालते हैं तो वो किस तरह से वहाँ पर एक्ट करता है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर दो जार में पानी रखा हुआ है। अभी के लिए दोस्तों हम लोग इन दोनों जार्स को रेस्ट पोजीशन में रख देते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं लेफ्ट साइड वाला जो जार है इसमें हमने कुछ भी मिलाया नहीं है और राइट साइड वाले जार में दोस्तों हम लोग लिक्विड एलम के दो तीन ड्रॉप्स डालेंगे जो कि एक हमारा केमिकल कॉगुलेंट है, और फिर हम लोग इसे थॉरली मिक्स करना स्टार्ट करेंगे। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं दोस्तों हमारे पानी में फ्लॉक पार्टिकल्स बनना स्टार्ट हो गए हैं और थोड़ी देर बाद ये सभी फ्लॉक पार्टिकल्स जो है राइट साइड वाले जार में नीचे सेटल डाउन हो चुके हैं। तो इस तरह से आप देख सकते हैं हमारे राइट साइड वाले जार में कितना साफ पानी हमें देखने को मिल रहा है, जबकि लेफ्ट साइड वाले जार में वैसा का वैसा ही पानी है। तो आप देख सकते हैं कॉगुलेंट्स किस तरह से यहाँ पर वर्क करते हैं। हमारे कॉगुलेंट्स को ऐड करने से फ्लॉकुलेशन जो है काफ़ी अच्छा परफॉर्म होता है और हमारा सेडिमेंटेशन यहाँ पर काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो दोस्तों जार टेस्ट में हमें यही जानना है कि हमारे गंदे पानी में सेडिमेंटेशन को परफॉर्म करने के लिए कितनी क्वांटिटी में कॉगुलेंट्स को ऐड करना चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं जार टेस्ट। तो चलिए सबसे पहले देखते हैं कि इस टेस्ट को परफॉर्म करने के लिए हमारे पास कौन-कौन से इक्विपमेंट्स हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हमारे पास चार से पाँच बीकर होने चाहिए। फिर दोस्तों हमारे पास सैंपल वाटर होना चाहिए और कॉगुलेंट्स होना चाहिए। यहाँ पर कॉगुलेंट्स के लिए हम लोग एलम को यूज़ में ला रहे हैं। और आखिर में है दोस्तों हमारे पास एक फ्लैश मिक्सिंग डिवाइस जो कि इलेक्ट्रिसिटी से ऑपरेट करता है।
And now the procedure. अब दोस्तों हमें इन छः के छः बीकर्स में 1000 मिलीलीटर्स ऑफ सैंपल वाटर को डालना है। बोले तो एक लीटर सैंपल वाटर हमें इन छः के छः बीकर्स में डाल देना है। ओके, तो ये था हमारा फर्स्ट स्टेप। अब दोस्तों इन सभी बीकर्स को हमें इस फ्लैश मिक्सिंग डिवाइस में कुछ इस तरह से प्लेस कर देना है और उसके बाद इसमें हमें कॉगलेंट्स ऐड करना है। तो यहाँ पर हम लोग कॉगलेंट्स के लिए एलम को यूज़ कर रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखने वाली बात यह है कि हमारे जितने भी जार्स हैं यहाँ पर, इन सभी जार्स में हमें अलग-अलग क्वांटिटी में कॉगलेंट्स को डालना है। यहाँ पर हम लोग लिक्विड एलम को यूज़ कर रहे हैं तो हम लोग यहाँ पर अलग-अलग क्वांटिटीज़ में लिक्विड एलम के डोज को इन सभी जार्स में डालेंगे और जार्स में मेंशन भी कर देंगे कि कितना क्वांटिटी में हम लोगों ने यहाँ पर लिक्विड एलम को डाला हुआ है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख सकते हैं, हमने जो है सभी क्वांटिटीज़ को मेंशन किया हुआ है। सभी जार्स में हमने अलग-अलग क्वांटिटीज़ में लिक्विड एलम को डाला हुआ है। अब दोस्तों हमारे फ्लैश मिक्सिंग डिवाइस में मौजूद स्ट्रिंग पैडल्स को हम लोग घुमाना स्टार्ट करेंगे, जिससे कि हमारे कॉगलेंट्स पानी में जो है मिक्स हो जाएंगे। अब दोस्तों इन स्ट्रिंग पैडल्स को लगभग 30 टू 40 आरपीएम के स्पीड से हमें 10 से 15 मिनट तक रन करना पड़ेगा, जिससे कि हमारे कॉगलेंट्स वाटर में अच्छी तरह से मिक्स हो पाएंगे। और फिर दोस्तों हम लोग इस वाटर को रेस्ट पोजीशन में रख देंगे, जिससे कि हमारे जो फ्लॉक पार्टिकल्स है वो अच्छी तरह से नीचे जाके सेटल डाउन हो सके और हमारा जो सेडिमेंटेशन है वो अच्छी तरह से परफॉर्म हो सके। यहीं पर दोस्तों हमारा सारा काम खत्म होता है। अब हमें ऑब्जर्व करना है कि कौन से बीकर में हमारा सबसे अच्छा फ्लॉक्स पार्टिकल जो है फॉर्म हुआ है और सबसे अच्छा सेडिमेंटेशन हमारे कौन से बीकर में हुआ है। तो दोस्तों पानी की टर्बिडिटी को ऑब्जर्व करने के लिए हम लोग टर्बिड मीटर का यूज़ करेंगे, या फिर आप चाहे तो अपनी नेचुरल आंखों का भी यूज़ कर सकते हैं। और आप देख सकते हैं कि कौन से बीकर में हमें सबसे ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट मिल पाया है, सबसे ज़्यादा फ्लॉक पार्टिकल्स किस में फॉर्म हुए हैं और सबसे अच्छा सेडिमेंटेशन हमारा किस बीकर में हुआ है। तो जिस बीकर में हमारा सबसे अच्छा सेडिमेंटेशन हुआ होगा उस बीकर की क्वांटिटी को हम लोग देखेंगे, कितना क्वांटिटी में हमने उसमें कॉगुलेंट्स को ऐड किया था, और उस क्वांटिटी को हम लोग अपने नोटबुक में लिख लेंगे और उसी रेशियो में हम लोग Water Treatment Plants में जाकर के फ्लॉकुलेशन को और coagulation को परफॉर्म करेंगे। तो दोस्तों यही था हमारा जार टेस्ट। इसको करने का प्रोसीजर आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं और कुछ-कुछ कॉगुलेंट्स के ऑप्टिमम डोजेज की क्वांटिटी भी आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो दोस्तों यही था हमारा जार टेस्ट। I hope आपको जार टेस्ट अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों जो ये coagulation है ना, इसे हम लोग फोर स्टेजेस में कैटेगराइज कर सकते हैं। सबसे पहले आता है फीडिंग, दूसरा आता है मिक्सिंग, तीसरा आता है फ्लॉक्यूलेशन एंड चौथा आता है दोस्तों क्लियरिफिकेशन या फिर आप कह सकते हैं सेडिमेंटेशन। सबसे पहले बात करते हैं दोस्तों हम लोग फीडिंग के बारे में। तो फीडिंग का मतलब दोस्तों बेसिकली होता है खिलाना। अब हम लोग यहाँ पर खिलाएंगे किसको, खिलाने का तो कोई है ही नहीं खाने के लिए। यहाँ पर है दोस्तों हमारा एक कंटेनर जिसमें कि पानी भरा हुआ है, उसमें हमें कॉगुलेंट्स को डालना है। तो यहाँ पर डालना बोलना सही रहेगा, खिलाना, खिलाने के लिए तो कोई जानवर वगैरह चाहिए ना। यहाँ पर हम लोग डालेंगे, ओके। तो फीडिंग का मतलब डालना हो गया। तो डालने का मतलब यहाँ पर जो फीडिंग है हमारा, तो जो फीडिंग है दोस्तों ये बेसिकली टू टाइप्स का हो सकता है।
पहला है हमारा ड्राई फीडिंग एंड दूसरा है वेट फीडिंग। अब ड्राई फीडिंग में क्या होता है दोस्तों, हम लोग जो कॉगलेंट्स है उनका ड्राई फॉर्म जो है हम लोग वहाँ पर डालते हैं। फॉर एग्जांपल कोई पाउडर्ड फॉर्म में हो गया या फिर सूखा सूखी हम लोग कॉगलेंट्स वहाँ पर डालते हैं, आप समझ लीजिए। और जो वेट फीडिंग होता है दोस्तों, वहाँ पर हम लोग गीला गीला कॉगलेंट्स डालते हैं, यानी कि कॉगलेंट्स का लिक्विड फॉर्म डालते हैं, ओके। और जो ड्राई होता है उसमें भाई सॉलिड फॉर्म जैसे कि पाउडर वगैरह फॉर्म में हो गया, और वेट फीडिंग में लिक्विड फॉर्म में डाला जाता है। इतना तो आप समझ रहे होंगे। अब दोस्तों नेक्स्ट आता है हमारा मिक्सिंग। तो मिक्सिंग में बेसिकली क्या होता है, हम लोग कॉगलेंट्स को वाटर में मिक्स करते हैं। अब मिक्स करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं भाई। पहला है हमारा कंप्रेस्ड एयर मेथड, जिसमें कि हम लोग कंप्रेस्ड एयर को यूज़ करते हैं। दूसरा है हमारा सेंट्रीफ्यूगल पंप्स, जिसमें कि हम लोग सेंट्रीफ्यूगल पंप्स को इंस्टॉल करके मिक्सिंग करते हैं वाटर का। फिर हमारा नेक्स्ट आता है दोस्तों मिक्सिंग चैनल मेथड, जिसमें कि हमारा वाटर जो है इस तरह के स्ट्रक्चर में मिक्स किया जाता है। फिर आता है हमारा mixing basin with baffle walls, जो कि इस तरह का स्ट्रक्चर होता है हमारा, देख सकते हैं। पानी इधर से इंटर करता है, फिर इधर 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 जाता है, तो वो अपने आप ही मिक्स हो जाता है। और एक आता है दोस्तों हमारा mixing basin with mechanical devices. इसमें क्या होता है, हम लोग पंखे वंखे लगा के, टरबाइंस वगैरह लगा के कॉगलेंट्स को वाटर में मिक्स करते हैं। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा जो कॉगलेंट्स है वो पूरी तरह से मिक्स हो गया है। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट स्टेज आता है फ्लॉक्यूलेशन। अब कॉगलेंट्स मिक्स होने के बाद दोस्तों यहाँ पर फ्लॉक पार्टिकल्स फॉर्म होने स्टार्ट होते हैं, जिसको हम लोग फ्लॉक्यूलेशन बोलते हैं। फ्लॉक्यूलेशन में दोस्तों जो स्मॉल पार्टिकल्स होते हैं वो मिल करके एक बड़ा पार्टिकल बनाते हैं, जिसको हम लोग फ्लॉक्स बोलते हैं। फ्लॉक्स के बनने के बाद दोस्तों नेक्स्ट स्टेज में हमारा जो क्लेरिफिकेशन होता है, यानी कि जो सेडिमेंटेशन होता है, उसमें क्या होता है, ये सभी फ्लॉक पार्टिकल्स जो है ग्रेविटी के इन्फ्लुएंस में आकर नीचे जाके सेटल डाउन हो जाते हैं और एक स्लज फॉर्म करते हैं। अब दोस्तों हमारे फ्लॉक पार्टिकल्स को सेटल डाउन होने के लिए पानी का स्थिर रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, पानी का क्विसेंट रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। इसलिए दोस्तों हम लोग सेडिमेंटेशन को इस तरह से डिज़ाइन करते हैं कि हमारा जो पानी है वो लगभग थ्री टू फोर आवर्स के डिटेंशन टाइम तक क्विसेंट रह सके। और दोस्तों जैसे ही हमारे फ्लॉक पार्टिकल्स दो तीन घंटे के बाद नीचे जा कर के सेटल डाउन हो जाते हैं, तो वहाँ पर हमारा नीचे में जो है स्लज फॉर्मेशन हो जाता है और उस स्लज को मैकेनिकल आर्म्स के थ्रू जो है रिमूव कर दिया जाता है। और दोस्तों जो हमारा फ्रेश वाटर रहता है उसे हम लोग ऊपर ही ऊपर आउटलेट पाइप्स के थ्रू ट्रांसपोर्ट कर देते हैं फिल्ट्रेशन टैंक्स में, जहाँ पर उसे फिल्टर किया जाता है। तो दोस्तों ये जो चारों प्रोसेस है, feeding, mixing, flocculation and clarification, इन चारों को एक के बाद एक साइमल्टेनियसली परफॉर्म किया जाता है हमारे सेडिमेंटेशन टैंक्स में, ताकि हमारा जो वाटर है उसमें से जो भी फ्लॉक पार्टिकल्स है वो सेटल डाउन हो सके और हमारा फ्रेश वाटर जो है फिल्ट्रेशन के लिए आगे ट्रांसपोर्ट किया जा सके। तो दोस्तों I hope आपको कोगुलेशन अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इस वीडियो को अपनी तरफ से एक लाइक ज़रूर करें। लाइक का टारगेट रखते हैं हम लोग 100 लाइक्स का। और अगर आपको ये वीडियो ज़्यादा ही पसंद आ गया है तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल के साथ जुड़ने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। और आखिर में धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए।